हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Be tech में और आपके लाए हूँ मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है कि क्यों smartphone hang होते हैं। तो दोस्तों इसमें काफ़ी बड़े रीजंस आ जाते हैं। तो दोस्तों जो सबसे बड़ा रीज़न है वो है रैम का। जो सेकंड रीज़न है वो आता है आपका प्रोसेसर का, और दोस्तों जो थर्ड रीज़न आता है वो आपका स्टोरेज का। जो स्टोरेज हो सकती है वो इंटरनल स्टोरेज भी हो सकती है और जो SD card की स्टोरेज भी हो सकती है। इसमें सबसे पहला आता है रैम का। तो जो दोस्तों रैम आज की डेट में smartphone में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो चुकी है। रैम के अकॉर्डिंग ही आजकल एप्लीकेशन बनाई जाती है। तो दोस्तों जो डेवलपर है वो रैम के अकॉर्डिंग ही एप्लीकेशन बनाई ताकि उनकी जो ऐप है वो अच्छी बन जाए और जो रैम को मतलब कि सफिशेंट हो। दोस्तों आज की डेट में वो जो 512 MB RAM वाले smartphone है वो तो आउटडेट हो चुके हैं, लेकिन दोस्तों आने वाले टाइम में 2 GB वाले रैम जो smartphone होते हैं वो भी अब आउटडेट हो जाएंगे। तो दोस्तों 3 GB या फिर 4 GB के smartphone आपके लिए काफ़ी अच्छे रह सकते हैं अगर आप बजट रेंज की बात करें। अगर आप फ्लैगशिप की बात करें तो 8 GB के वेरिएंट्स भी आते हैं दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छे हैं अपने आप में। दोस्तों जो 8 GB के वेरिएंट्स है वो तो हर एक एप्लीकेशन को इजीली कैच कर सकते हैं, लेकिन जो उसमें प्रोसेसर है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल निभाएगा उस वहाँ पर। तो दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो हम आगे बात करेंगे, लेकिन अभी करते हैं रैम के बारे में। जो दोस्तों रैम है अगर आप देखते हैं तो जो एप्लीकेशन है वो रैम के अकॉर्डिंग बनाई जाती है, जो कि बजट रेंज के फ़ोन्स की रैम होती है। तो दोस्तों आजकल की डेट में 3 GB या 4 GB के जो वेरिएंट है अकॉर्डिंग एप्लीकेशंस, गेम्स या फिर जो भी चीज़ें हैं वहाँ पर बनाई जाती है। अगर आप उसी एप्लीकेशन को 512 MB RAM वाले smartphone में चलाएंगे तो दोस्तों आप देखेंगे कि जो फ़ोन है वो काफ़ी हीट करेगा, lag होगा और काफ़ी मतलब कि इफ़ेक्ट हो जाएगा वो फ़ोन। लेकिन जो 3 GB वाले या फिर 4 GB RAM वाले हैं वो काफ़ी अच्छे चलेंगे, क्योंकि दोस्तों जो मॉडिफायर है उसने जो 3 GB या फिर 4 GB RAM वाले smartphone है उसको देखते हुए उस एप्लीकेशन गेम आते हैं। तो दोस्तों हमारे पास मेजर रोल इसलिए रैम का काफ़ी बढ़ जाता है। तो दोस्तों सेकंड आता है हमारा प्रोसेसर। तो दोस्तों जो प्रोसेसर है वो भी smartphone में सबसे इम्पोर्टेंट माना जाता है। तो दोस्तों जो प्रोसेसर होता है वो जो अगर आप मान लें कि मीडियाटेक के जो पुराने वाले प्रोसेसर होते हैं वो गलती से भी smartphone मत लेना, ना ही स्पेक्ट्रम के फ़ोन जो प्रोसेसर होते हैं वो वाले कभी यूज़ करना। तो दोस्तों अगर आप कोई मीडियाटेक का प्रोसेसर लेना चाहते हो तो हीलियो के जो प्रोसेसर है P60 हुआ, P22 हुआ या फिर P75 आया है I think, तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप स्नैपड्रैगन की बात करें तो आप गलती से भी 430 या फिर 425 वाले मत लेना, क्योंकि उनमें भी आप देख सकते हो कि लैगिंग के काफ़ी इशू बढ़ जाते हैं। अगर आपको 435 या फिर 450 बजट रेंज में मिले तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन जो उसकी प्राइस होनी चाहिए वो कम से कम 10,000 से कम होना चाहिए ऑफलाइन में। और अगर आप ऑनलाइन की बात करें तो वो smartphone मतलब कि हो तो वो 7,000 से सस्ता होना चाहिए। ऑनलाइन मार्केट की बात करें तो ऑनलाइन मार्केट में मतलब कि काफ़ी बड़ा जो कंपटीशन होता है वो होता है। तो दोस्तों अगर आपको ऑनलाइन मार्केट में 450 वाला प्रोसेसर मिले तो आप कभी भी मत लेना। अगर आप उसके कंपेयर में मतलब कि 10,000 से ज़्यादा प्राइस हो या फिर 7,000 ही रखो, 7,000 से ज़्यादा प्राइस हो, क्योंकि दोस्तों इस प्राइस रेंज तक smartphone में काफ़ी अच्छे प्रोसेसर आते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि रियलमी के भी है, Realme 1 जो smartphone है वो इसमें काफ़ी अच्छा आता है वो, लेकिन मीडियाटेक के प्रोसेसर के साथ है, मीडियाटेक P60 जो कि 450 से बहुत ही पावरफुल है। दोस्तों आप जब भी कोई smartphone लेने जाए तो उसमें रैम हाई होनी चाहिए और प्रोसेसर अच्छा होना चाहिए, मतलब कि जो न्यू लॉन्च हो अगर वो प्रोसेसर आप ले तो काफ़ी अच्छा रहेगा। जैसे कि स्नैपड्रैगन के जो भी न्यू आएंगे वो अच्छे ही होंगे। जो उनकी पुरानी वाली रेंज मतलब की है, जैसे कि 435 से 450 काफ़ी अच्छा है, और 450 से जो अब आगे आएगा वो उससे काफ़ी अच्छा होगा। तो दोस्तों इस तरह से जो न्यू प्रोसेसर है आप उस टाइप के फ़ोन को मतलब कि प्रेफर करना लेना अच्छा रहेगा आपके लिए वही। तो दोस्तों अगर आप रैम की या फिर प्रोसेसर की बात करें तो वो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बता दिया है। अब थर्ड कॉन्सेप्ट आता है आपके पास स्टोरेज का। तो दोस्तों स्टोरेज की बात करें तो जो इंटरनल स्टोरेज होती है वो SD card से काफ़ी अच्छी होती है, इसलिए ही जो एप्पल जैसी कंपनी है वो SD card को कभी मतलब कि अपने फ़ोन में उसने स्लॉट नहीं बनाया होगा I think, क्योंकि जो इंटरनल स्टोरेज होती है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती है SD card की स्टोरेज से। तो दोस्तों आप जब भी smartphone ले तो इंटरनल स्टोरेज ज़्यादा होनी चाहिए। हाँ आप SD card का यूज़ कर सकते हो, लेकिन जो इंटरनल स्टोरेज है वो अगर अच्छी हो तो आपका फ़ोन काफ़ी अच्छे से वर्क करेगा। क्योंकि दोस्तों जो इंटरनल स्टोरेज होती है वो SD card के मतलब कि अगर अगेंस्ट रखी जाए तो काफ़ी अच्छी मिल जाएगी आपको।
तो दोस्तों अगर आप बजट रेंज में कोई smartphone लेना चाहते हो तो उसमें कम से कम 32 से लेकर 64 GB तक जो इंटरनल स्टोरेज होनी चाहिए वो आपको मिल जाए तो अच्छी बात रहेगी। अगर आप ऑफलाइन की बात करते हो तो आपको 32 GB तो मिलनी ही चाहिए 10,000 की रेंज में। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहूँगा। Jai Hind, jai Bharat.